पत्रीका खोलते हैं पंडीजी और कह देते हैं कि काल सर्प दोश है पत्रीका खोलते हैं और कह देते हैं पित्र दोश है उनसे मेरा निवेदन है जिसकी पत्रीका में काल सर्प दोश है पित्र दोश है उनसे निवेदन करूँगा यदि काल सर्प दोश है और आप तरंब के विश्वर जाकर पूजन नहीं करा सकते काल सर्प दोश की तो एक तांबे के कलश में शक्कर भर लो उस पर चांदी के दो नागनागिन रख लो रविवार के दिन सिर के पास में जिस घर में सोते हो पलंग पर सोते हो उस पलंग के थोड़ी सी दूर पर उस कलश को रख लो सोंबार को इसनान करो सुभाजल रियूट कर दोनों नागनागिन की पूजन करो घर में किसी से ज़्यादा बात ना करो इसनान करकर पूजन करकर थोड़ा सकटोरी में कच्चा दूद लेकर उस नाग-नागिन पर चढ़ा कर पूजन करकर सफेद फूल दो चढ़ा कर उस कलश को ले जाओ और शंकरजी के शिवलिंग पर ऐसे अरपन कर दो कलश बापिस लियाओ, नाग नागिन शक्कर सब चड़ाओ बापिस घर पर आओ, घर पर आकर फिर एक बारिस नाम कर। महाराज, कितना भी भारी काल सर्प दोश क्यों नाओ पित्र दोश केसा भी हो, उसमें आराम लग जाता है